हलो फ्रेंज वेलकम टू मैं चैनल आज हम बनाएंगे मैंगो रबडी यह एक बहुत टेस्टी डेजट है और यह बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत पसंद आता है और इसको बनाना बहुत ईजी है तो चली शुरू करते हैं रबडी बनाना इसके लिए मैंने दश यहाँ क्रीम मिल्क भी ले सकते हैं यहाँ पर मैंने नॉर्मल दूद यूज किया है। तो अभी हमें क्या करना है दूद को हमें बॉइल करना है है और हमें इसको दूद करना हृँ अब हमें फ्लेम मीडियम रखनी है लेकिन हमें इस बात कर दियान रखना है कि आपको दूद लगाता है चलाते भी ही पकाना है तो आप लोग देख सकते हैं दूद की कॉइंटिती थोड़ी कम हो चुकी है अब हम इस स्टेज में इसमें शुगर एट करेंगे चीनी मैंने यहा पे लिए आधा कप आप चाय तो अपने स्टेज के अनुसाल ले सकते हैं यहाँ पर मैंने चीनी को एड़ कर लिया है चीनी को हम अच्छी से मिक्स कर लेंगे ताकि जो चीनी है वो डिजॉल्ब हो जाए दूद में अच्छी से चीनी मिक्स हो चुकिया है दूद में अब हमें इस दूद को तब तक पकाना है जब तक ये दूद आधह न रह जाए और अब हम इसको मीडियों फ्लेम में पकाएंगे लगादार चलात वह पकाना है तो ये देखिए दूद आधा रह चुक है और दूद का कलर भी चेंज हो चुक है इस स्टेज में मैंने अट किया है इलाइची पाॉडर वन बाइफ टी स्पून मैंने लिया है यहाँ पर एलाइची एट करने से इसका तेस और भी अच्छा आता है तो यह अच्छी से मिक्स ह हो चुक है अब मैं इसमे अट करूंगी ड्राइफूट्स यहाँ पर मैंने दो चंबल ड्राइफूट्स एट किया है मैंने यहाँ पर बादाम और काजू को छोटे-चोटे पीसे में काट लिया था इनको भी अच्छी से मिक्स करना है दूद में अब हम इसको दसमेट के ल क्योंकि ठंडा ओके अभी ओर थिक होगा यहाँ पर मैंने गैस को बन कर दिया आप मैं इसको धक्क्र लगाके ठंदा होने के लिए छोड़ देगे तो मेरी रब्री ठंडी हो हो चुकिये रेखिये यह कितनी ठीक हो गई ठंडर होने के बाद हम लोग यहां पर मैंगो की रबडी बना रहे तभी मैंने इसका मिक्चर थोड़ा थेन रखा है क्या कि अभी इसमें मैंगो पल पाएगा तो यह थीक हो जाएगा अगर हम लोग नॉर्मल रबडी बनाते तो इसका मिक्स्चर थोड़ा सा और थिक होता तो अब मैं इसको एक बाउल में ट्रांस्फर कर लोंगी देखे इसका कलर कितना अच्छा है इसके बार हम इसमें एट करेंगे मैंगो पल्फ यहां पर मैंने एक कप मैंगो पल्फ लेया है इसको अच्छी से मिक्स करना है हमें र तो इसको मैंने अच्छी से मिक्स कर लिया है कि देखिए रबडी एक दम थीक हो चुकिया हमारी अब मैं इसमें एड करूंगी छोटे-चोटे पीसे में कटेवे आम वन वाइफोर्थ कब लिया है मैंने इसको इनसे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है हमें इसको बहुत हलके हाथों से मिक्स करना है ताकि छोटे-चोटे आम के पीसे यह टूटे ना तो हमारी रबडी रेडी है अब हम इसको सर्विंग बॉल में डालेंगे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है आपको इसको ज़रू ट्राई करना आपको बहुत पसंद आएगी है तो यहाँ पर मैंने रबडी को सर्विंग बॉल में डालेंगे अब हम इसको यहां पर गानिश कर लेंगे तो गानिशिंग के लिए हाँ पर मैंने लिए कटेवे आम मैं आमों को इनके उपर से डाल दूँगी आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिखाए दे रहे इसके बाद मैं इसमें आइड करी हूँ कटावा पिस्ता और कटेवे बदाम अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं को रेसिपी डालू आप तक सबसे पहले पहुचे थैंक्स पर वाचिंग बाब बाई